यहाँ पर विराजमान देश के भावी कर्णधार मेरी छोटे छोटे भाइयों एवं बहनों, आइए थोड़ी सी चर्चा आपके समक्ष करने के लिए उपस्थित हूँ। अभी बहुत सुंदर भजन आप महर्षि देव dayanand saraswati जी के विषय में सुन रहे थे। उन्होंने नारियों पे क्या उपकार किया, समाज के लिए क्या किया, राष्ट्र के लिए क्या किया, और बहुत सुंदर चर्चाएं आप मुझसे पहले भी सुनते रहे। तो मैथिली शरण गुप्त बहुत सुंदर कवि हुए हिंदी के, जो हिंदी से थोड़ा भी परिचित होंगे वो जानते होंगे। उनकी बहुत सुंदर पंक्तियां हैं, हम कौन थे, हम कौन थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ मिलकर के विचारे ये समस्याएं सभी। इन्हीं पंक्तियों पर विचार करने के लिए आपके सामने उपस्थित हूं। हम कौन थे? हम बहुत कहते हैं कि हमारा गौरवशाली इतिहास रहा, हम ये रहे, हम वो रहे, हम विश्व गुरु रहे। क्या इतिहास था हमारा? आप विचार करो, जिस देश में मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी महाराज जैसे लोग हुए, जिस देश में योगीराज श्री कृष्ण चंद्र जी महाराज जैसे लोग हुए, उस देश में भगवानों का इतना भाव हो गया कि साईं बाबा भी हमने पूजने पे ला दिए, इतना भाव हो गया। तो विचार करने की आवश्यकता है कि न्यूनता कहाँ रही, कमी कहाँ रही। आप विचार करो, धर्म की स्थापना के लिए आपको याद होगा जब महर्षि विश्वामित्र श्री राम और लक्ष्मण को लेकर के जा रहे थे तो एक हड्डियों का ढेर देखा। उन्होंने पूछा ये हड्डियों का ढेर कैसा है? तो महर्षि विश्वामित्र ने बताया कि कुछ राक्षस हैं, क्योंकि राक्षस तो हर काल में होते हैं, हर युग में होते हैं, बस उनकी प्रजातियां बदल जाती हैं, उनके कृत्य बदल जाते हैं, लेकिन रहते हमेशा हैं। तो उन्होंने कहा कि ये राक्षस है, और राक्षसों ने जो लोग यज्ञ कर रहे थे उन ऋषि मुनियों की मारा, हत्या की, और ये उनकी हड्डियों का ढांचा है, ये उनकी हड्डियां हैं। तो तब श्री राम ने प्रतिज्ञा की थी, निशिचर हीन करऊ मही, भुज उठाए प्रण कीन्हा। अर्थात मैं इस पृथ्वी को, इस धरती को राक्षसों से विहीन कर दूंगा। और राम जी कौन थे? राम जी वो थे जिनको देख करके हम जीते हैं, जिनके आचरण पे चल के हम अपने जीवन को उनके जैसा बनाना चाहते हैं। राम जी ने धर्म की स्थापना के लिए प्रतिज्ञा की, मैं धर्म की स्थापना करूंगा।
यहाँ पे क्या विशेष चर्चा है बताओ तुम मुझे।
वाल्मीकि रामायण को पढ़ के देखिए, तो महर्षि वाल्मीकि के पास जब चलते हैं, आप रामायण को उठाइए, बालकांड उठाइए, और जब चर्चा पढ़ेंगे तो उन्होंने बहुत सुंदर चर्चा की।
बच्चे नहीं हो, मार कहाँ पे है? आप पीछे है तो पीछे बैठो, ऊपर है तो ऊपर बैठो,
उन्होंने कहा कि कौन है श्री राम, क्या गुण है उनके, कौन थे, कौन थे की चर्चा कर रही हूं।
है ना सुशील जी? आप पीछे तो पीछे बैठो, ऊपर है तो ऊपर बैठो।
उन्होंने कहा कौन है श्री राम, तो महर्षि वाल्मीकि ने एक बहुत सुंदर श्लोक दिया। उन्होंने कहा सच सर्व गुणोपेतः कौशल्यानंद वर्धन समुद्र इव गांभीर्ये और धैर्येण हिमवान इव। वो कौशल्या का नंदन है, कौशल्या के पुत्र हैं। आप विचार कीजिए, सर्वगुणोपेतः, उनके अंदर सभी गुण विराजमान हैं। और धैर्येण समुद्र इव गांभीर्य, उनकी गंभीरता अगर देखोगे तो समुद्र के समान है और धैर्य में वो हिमालय के समान है। ये मर्यादा पुरुषोत्तम का चित्रण कर रहे हैं श्री राम का कौन? महर्षि वाल्मीकि। और हमने क्या चित्रण किया? जो स्वयं कह रहे हैं कि धर्म की स्थापना करूंगा, राक्षसों से विहीन कर दूंगा, हम उनका नाम लेके कहते हैं कि अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, और दास मलूका कह गए सबके दाता राम। परिश्रम करना छोड़ दिया, मेहनत करनी छोड़ दी। राम जी तो स्वयं धर्म की स्थापना के लिए युद्ध कर रहे हैं, लेकिन राम जी को मानने वाले लोग क्या कर रहे हैं, ये विचारणीय है। हम भगवान को या किसी भी महापुरुष को अपने हिसाब से मानते हैं, उनके हिसाब से नहीं मानते वो क्या थे, हमको क्या मानना है वो मानेंगे। जैसे राम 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 कहिए और जाहे विधि राखे राम, सुना होगा ना आपने, जाहे विधि राखे राम ताहे विधि रहिए। भाई तू शराब पी रहा है, थोड़ी देर में नाली में गिर जाएगा, और पड़ा पड़ा अगर कहे कि जाहे विधि राखे राम, आप विचार कीजिए क्या सही है? आपके सामने धर्म की हानि हो रही हो और आप मौन बैठे हैं और आप कहें जाहे विधि राखे राम। भाई भाई के लिए जरा सी मेड़ इधर से उधर हो जाए तो तुरंत गला काट देते हैं। आप अखबार उठा के देख लीजिए, और जाहे विधि राखे राम, यही करते हैं, भूल जाते हैं मां भ्राता भ्रातरम द्विक्षण वेद का संदेश क्या है। जब अपने पे आती है, हमको बहुत चीजें पता है, लेकिन जब दूसरे के बात हो, दूसरे पे आए तब पता है। भाई भाई के लिए छोटी सी जमीन का टुकड़ा इधर से उधर नहीं हुआ तो भूल गए जाहे विधि रहे राम, जाहे विधि राखे राम। राम जी ने कब कहा कि भाई का वध कर दो? राम जी ने कब कहा कि जमीन के टुकड़े के लिए भाई की हत्या कर दो? राम जी ने कब कहा कि धर्म पर प्रहार हो तो तुम मौन रहो? नहीं, हमको पंक्तियां बदलनी पड़ेगी। राम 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 कहिए और चाहे विधि राखे राम नहीं, चाहे विधि रहे राम ताहे विधि रहिए। अगर ये लाइन आ जाए, चाहे विधि रहे राम, भाई के लिए इतने बड़े राज्य को ठोकर मारने का उदाहरण बताइए हमारे देश के अलावा किसी देश में हो तो। लेकिन फिर भी हमारे देश में भाई भाई की हत्या हो जाती है। आप बताइए, इतना बड़ा त्याग का अनुपम उदाहरण कहीं मिलेगा? नहीं मिलेगा। लेकिन फिर भी आज जितना पतन हमारा हो रहा है अन्य किसी का नहीं हो रहा। अपी स्वर्णमयी लंका न में लक्ष्मण रोचते, सब सुनते हैं, सारे दृष्टांत जानते हैं, लेकिन देश के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए कितना समय हम निकालते हैं, ये विचार करने की आवश्यकता है। चाहे विधि रहे राम, जिस दिन ये लाइन अपने जीवन में धारण कर ली, आपका परिवार सुधर जाएगा, समाज सुधर जाएगा, मोहल्ला सुधर जाएगा, राज्य सुधर जाएगा, पूरा राष्ट्र सुधर जाएगा। उन्होंने धर्म की स्थापना के लिए युद्ध किया, तो हम भी धर्म की स्थापना के लिए सूर्य नहीं बन सकते तो दीपक बनने का प्रयास तो करेंगे ही। अगर ये संकल्प प्रत्येक व्यक्ति लेगा तो निश्चित रूप से परिवर्तन आएगा। तो याद रखिए, चाहे विधि रहे राम, मैंने कहा ना, हम कौन थे? हम वो थे जो धर्म की स्थापना के लिए लड़ जाया करते थे, संघर्ष किया करते थे। सेना नहीं बुलाई, जो लोग पास में थे उनको लेकर के युद्ध किया, उनको एकत्र किया, उनको इकट्ठा किया, और अपने राज्य से दूर थे, अयोध्या से दूर थे। उसके बाद धर्म की स्थापना के लिए संघर्ष किए। हम राम जी को मानने वाले लोग, राम जी संध्योपासन करते थे, कितना संध्योपासन करते हैं? राम जी ने अपने कुल की मर्यादा के लिए, अपनी स्त्री की रक्षा के लिए इतना बड़ा युद्ध रच दिया और जाकर के लंका में रावण का विनाश किया। हमसे तो आज समझ में ही नहीं आ रहा कि हमको क्या करना है और किस दिशा में जाना है, क्या संस्कार देना है। हम कौन थे? हम वो थे जो स्वाभिमानी थे, हम वो थे जो धार्मिक थे, हम वो थे जो सर्वगुणोपेता वाले राम जी को मानते थे। हम क्या हो गए? आज हमने राम जी को दलित विरोधी बना दिया। यही चल रहा है ना, शंबूक वध किया था। एक एक लांछन हर महापुरुष पे लगा दो जिससे कि लोगों की आस्था हिल जाए। राम जी स्त्री विरोधी थे, यही षड्यंत्र चल रहा है, यही प्रोपेगेंडा चल रहा है, और हमको लगता है हाँ सही चल रहा है, कोई बात नहीं। हमको धर्म से दूर करने का प्रतिदिन प्रयास किया जाता है, हमको समझ में नहीं आता। अगले महापुरुष कौन हुए? श्री कृष्ण जी। कौन थे श्री कृष्ण जी? अभी जन्माष्टमी हम सभी ने मनाई। कौन थे श्री कृष्ण जी? तो कहेंगे जी माखन चोर थे, रासलीला रचाते थे। यही तो हो रहा है। अपने बच्चों को एक दिन तो राधा कृष्ण बना के स्कूल में भेज दो जी। जन्माष्टमी के दिन आप सभी के पास मैसेज आए होंगे, जन्माष्टमी की छुट्टी होती है तो उससे पहले ही दिन मैसेज आ गया कि सब अपने बच्चों को, लड़की है तो राधा की ड्रेस में आएगी और लड़का है तो कन्हैया की, कृष्ण जी नहीं, कन्हैया जी की ड्रेस में आएँगे। अभी अखबार की एक कटिंग सोशल मीडिया पे बहुत वायरल है, आपने भी देखी होगी। एलकेजी में एडमिशन कराया है किसका?
लड्डू गोपाल का। कौन सी कक्षा में? एलकेजी में। आप विचार करो, इससे ज्यादा पतन शायद किसी समाज का नहीं हुआ जितना हमारा हुआ। एलकेजी में एडमिशन हो रहा है, बाकायदा फीस भरी जाती है, बाकायदा बस का किराया दिया जाता है, उनके लिए सीट रखी गई है। आप एक तरफ तो कहते हैं वो भगवान थे, हमको तो कहते हैं आप तो मानते ही नहीं, आपको तो मतलब ही नहीं। आप मानते हैं, अगर वो ईश्वर भी हैं, अगर वो भगवान भी है, तो आप एलकेजी में एडमिशन कराने वाले होते कौन है भाई? कृष्ण जी कौन थे? कृष्ण जी वो थे जब महाभारत में युधिष्ठिर ने कहा मुझे राजसूय यज्ञ की चर्चा हुई, तो पता लगा अब युधिष्ठिर राजसूय यज्ञ करेंगे। उन्होंने कहा मैं श्री कृष्ण जी को बुलवाना चाहता हूं, उनसे सलाह करना चाहता हूं। वो हर कार्य उनसे सलाह करके करते थे। अब श्री कृष्ण जी को बुलाया गया। श्री कृष्ण जी जब आए तो श्री कृष्ण जी ने कहा कि आप तब तक ये यज्ञ पूर्ण नहीं होगा जब तक जरासंध नाम का जो राजा है अगर वो नष्ट नहीं होगा। उसने छियासी राजा बंदी बनाए। अब जैसे तैसे उन्होंने नीति से, बहुत नीतिमान थे श्री कृष्ण, जरासंध का वध करा दिया। जब वध हो गया तो उन्होंने कहा अब राजसूय यज्ञ किया जाए। राजसूय यज्ञ में अर्घ्य पूजा देने की बात आई तो कहा कि अर्घ्य पूजा किसे दी जाए? तो भीष्म पितामह ने कहा कि इस सभा में वेद वेदांग तत्वज्ञों, कितनी बड़ी बात कह रहे हैं, वेद वेदांग तत्वज्ञों अर्थात वेद और वेदांग के ज्ञाता थे कौन? वेद वेदांग विज्ञानम बलम चाप्यधिकम तथा। किसके लिए कहा जा रहा है? श्री कृष्ण जी के लिए, जो वेद वेदांग को जानते हैं और केवल वेद वेदांग को नहीं जानते, बलम चाप्यधिकम तथा, बल में भी अधिक है। नृणाम लोके ही कौन्योस्ति, इस सृष्टि पर उनके अतिरिक्त कौन है? केशवाद्रिते, विशिष्ट केशवाद्रिते, केशव के अतिरिक्त ऐसा कोई नहीं जिसकी अर्घ्य पूजा की जाए, इसलिए श्री कृष्ण की अर्घ्य पूजा की गई। तब वहां पे शिशुपाल की चर्चा आती है। आप विचार करो, जिनके लिए भीष्म पितामह जैसे व्यक्तित्व कह रहे हैं कि वेद वेदांग विज्ञानम, हम क्या हमारी औकात उनके सामने, हम उनका एलकेजी में एडमिशन कराते हैं। इससे घोर पतन। आप कहते रहिए हम कौन थे, इसीलिए कहती हूं हम कौन थे। हम वो थे कि भगवत गीता तो पढ़ेंगे, और भगवद गीता में क्या कहते हैं कृष्ण जी? परित्राणाय साधूनाम विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। परित्राणाय साधूनाम और विनाशाय च दुष्कृताम, दुष्टों के विनाश के लिए पृथ्वी पे आया। अगर मैं आया हूं तो धर्म की स्थापना के लिए, धर्म संस्थापनार्थाय। और हमने क्या कह दिया? ना ना, कृष्ण जी स्वयं कहते हैं मैं धर्म की स्थापना के लिए आया हूं। हम कहते हैं नहीं नहीं, आप गलत है महाराज, आप धर्म की स्थापना के लिए नहीं आए, मनियारे का वेश बनाया।
श्याम चूड़ी बेचने आया। हमारी आंखों में इतने निर्लज्ज हम हो गए कि अपने महापुरुषों का, अपने भगवानों पे जितने लांछन हमने लगाए, दुनिया का कोई मत मजहब संप्रदाय अपने उपासकों पे इतने लांछन लगा नहीं सकता जितना हमने लगाए। आप ये देखिए, इसको उत्थान कहते हैं या पतन कहते हैं। जो कह रहे हैं मैं धर्म की स्थापना के लिए आया हूं, हम कहते हैं ना ना, आप धर्म की स्थापना नहीं कर सकते। जो कहते हैं मेरे रथ को, अर्जुन ने कहा मेरे रथ को बीच में लेके चलो, मैं देखना चाहता हूं मुझे किन लोगों से लड़ना है। जब अर्जुन ने देखा ये तो मेरे पिता लोग हैं, मेरे पितामह लोग हैं, मेरे गुरु लोग हैं, मेरे चाचा है, मेरा ताऊ है, मेरा बेटा है, ऐसा कोई नहीं मेरा संबंधी जो युद्ध के मैदान में ना हो। तो उसने कहा नहीं नहीं, सीदंती मम गात्राणि मुखम च परिशुष्यति वे पथुश्च शरीर में रोमहर्ष जायते। सीदंती मम गात्राणि, मेरा शरीर कांप रहा है, मैं नहीं लड़ सकता, ये तो अपने लोग हैं। और अगली पंक्ति कही कि अपि त्रैलोक्य राज्यस्य, आप एक लोक छोड़ दो, अगर तीनों लोकों का राज्य भी मुझे इनको मारने के बदले मिले, ये तो पृथ्वी है, तो भी मैं इनको मारना नहीं चाहूंगा। श्रीमद् भगवद गीता में है। उसके बाद कृष्ण जी ने अगर अर्जुन को तैयार किया युद्ध के लिए, अगर उन्होंने समझाया कि इस आत्मा को ये नष्ट नहीं होगी, नहीं नम छिंदन्ति शस्त्राणि नहीं नम दहति पावकः, ये नष्ट नहीं होगी, इससे इससे प्रेरित होकर अधर्म करना पाप है, और योद्धा है, युद्ध के मैदान में खड़ा है तो युद्ध कर, पीछे मत हट। और उसको बताया था कि तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृत निश्चयः हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम जित्वा वा भोक्ष्यसे महिम। अगर मारा गया तो स्वर्ग को प्राप्त करेगा और जीत गया तो पूरी पृथ्वी पे शासन करेगा। इसलिए हे कौन्तेय, कुंती के पुत्र, खड़े हो जाओ। क्यों? युद्धाय कृत निश्चय, युद्ध के लिए निश्चय करके खड़े हो जाओ। जिन भगवान कृष्ण ने अर्जुन में युद्ध के मैदान में उसके रक्त में उष्ण रक्त का संचार कर दिया, जिन भगवान कृष्ण ने हर संकट काल में पांडवों की रक्षा की, जिन भगवान कृष्ण को भीष्म पितामह से लेकर आचार्य द्रोण हो, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, हर व्यक्ति नतमस्तक उनके सामने होता है। उनके हमने क्या दुर्गति कर दी, ये हमसे बुरा व्यक्ति शायद हम उपासक तो हो नहीं सकते, उनकी उपासना कर नहीं सकते। जन्माष्टमी पे किसी भी महापुरुष का दूसरे मत मजहब संप्रदाय वाले हमारा मजाक बना जाते हैं, हम कुछ मतलब नहीं। जो व्यक्ति पूर्ण पूर्ण जीवन, महर्षि देव dayanand saraswati सत्यार्थ प्रकाश में लिखते हैं कि श्री कृष्ण का चरित्र महाभारत में अत्युत्तम है, उत्तम नहीं कहा, अत्युत्तम है। उन्होंने जन्म से लेके और मृत्यु पर्यंत कोई भी बुरा कार्य नहीं किया।
और हमने तो उनसे इतने बुरे कार्य करा दिए कि आप समझ भी नहीं सकते। एलकेजी में एडमिशन, जिन्होंने गुरुकुल शिक्षा ग्रहण की, जो सांदीपनि मुनि के आश्रम में जाकर के विद्या ग्रहण करते हैं, या तो आप उनको गुरुकुल में पढ़ाए थे, ये छोड़ दो कि गुरुकुल में नहीं पढ़े थे, कॉन्वेंट में पढ़ा रहे हैं हम अपने भगवानों को। आप विचार करो, इसको उत्थान कहते हैं या पतन कहते हैं? और फिर कहते हैं हम तो कृष्ण जी को भगवान मानते हैं। आपकी आस्था हो सकती है, लेकिन महाभारत पढ़ के तो देखिए, कृष्ण जी का स्वरूप पढ़ के तो देखिए। हमने एलकेजी में एडमिशन कराया, कितने लोग मजाक बनाते होंगे। अगर वो एलकेजी में एडमिशन करा रहे हैं तो कॉन्वेंट वाले ज्यादा महान है। भाई गुरुकुल शिक्षा को बंद कर देना चाहिए। अगर हमारे भगवान भी कॉन्वेंट में जाने लग जाएं तो हम तो उनके जैसा आचरण करेंगे। यद यदाचरति श्रेष्ठ तद तद्वेत्तरो जनः, जैसा वो आचरण करेंगे वैसे हम। अगर वो एलकेजी में पढ़ सकते हैं तो हमारे बच्चे क्यों नहीं पढ़ेंगे, फिर गुरुकुलों की क्या आवश्यकता है? तो ऐसे पता नहीं हुआ। मुसाफिर जी की पंक्तियां है ना कि गैरत है जवानों के अगर खून उबल जाते। हमसे स्वाभिमानी कौम और या हमसे निरभिमानी कौम, मेरे को समझ में नहीं आता क्या कहा जाए। गैरत है जवानों के अगर खून उबल जाते, मर्दों की तरह जाकर के मैदान में मचल जाते। कुछ बात है मुसाफिर हिंदू नहीं पिघलते, वरना बनी ये तेरी आहों से तो पत्थर भी पिघल जाते, वरना बनी ये तेरी आहों से तो पत्थर भी पिघल जाते। क्या परिवर्तन किया, किस महापुरुष को माना, किसका हमने सम्मान किया? हमने कृष्ण जी को नहीं छोड़ा। आपने कृष्ण जी की चर्चा सुन ली, राम जी की चर्चा सुन ली, हम उनको महापुरुष कहते हैं, हम उनको भगवान कहते हैं, लेकिन आज हमने उनकी क्या स्थिति कर दी, ये विचारणीय है। अगर आज नहीं जगे, अब भी नहीं संभले, कहते हैं जी वो तो माखन चुराते थे। अगर वो चोर होना उनका सही है तो हमारे बच्चे भी चोर हो जाएं। अरे उनका नाम गोपाल था, वो गाय का पालन करते थे, जिनको भोग विलासी बना दिया। उन्होंने बारह वर्ष तक तपस्या की थी। तपसा द्वादश वार्षिकम हिमवत पार्श्वमास्थाय यो मया तपसार्जिता प्रद्युम्नो नाम मे सुतः। हमने महाभारत नहीं पढ़ी, हमने रामायण नहीं पढ़ी, हमने वेद पढ़ना छोड़ दिया, हमने उपनिषद नहीं पढ़ी। जिस दिन से स्वाध्याय करना छोड़ दिया उस दिन से टीवी का महाभारत हमारे लिए महाभारत हो गया। जो टीवी में दिखाया गया बस वही कृष्ण जी हैं। और आज आप तीन लोगों की उपासना करते हैं, बहुत ज्यादा हिंदू समाज जिनकी उपासना करता है वो तीन लोग हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, योगी राज श्री कृष्णचंद्र जी महाराज, और एक शिव जी की उपासना करता है। तीनों की बहुत ज्यादा उपासना होती है। अभी श्रावण मास तो पूरा ही शिव जी की उपासना में गया, आप सभी ने देखा भी होगा। राम जी का मैंने बता दिया क्या थे, हम कौन थे, कितना स्वाभिमानी व्यक्ति थे, कितने धार्मिक व्यक्ति थे, हमने क्या बना दिया? दलित विरोधी और स्त्री विरोधी। और कृष्ण जी पे तो दुनिया का कोई लांछन नहीं छोड़ा जो नहीं लगाया। और बस शिव जी की चर्चा और करके वाणी को विराम दूंगी। अभी शिव जी का और देख लीजिए, हमारे शिव जी उपासक हैं, हम उनको कहते हैं अरे हम तो शिव जी के उपासक हैं, हम तो शिव जी की उपासना करते हैं, हमारे आराध्य हैं, हम उनकी पूजा करते हैं, भगवान मानते हैं, कुछ लोग ईश्वर मान रहे हैं। लेकिन उसके बाद क्या कहते हैं? नीलकंठ पे चढ़ के भोला पी गया बाल्टी भांग। विचार करके देखो, इसको उत्थान कहते हैं या पतन कहते हैं। आज भी हमारी आत्मा नहीं दुखी होती, हमारा कलेजा नहीं कांपता। नीलकंठ पे चढ़ के भोला पी गया बाल्टी भांग, उनको नशेड़ी बना दिया, भंगेड़ी बना दिया। आप विचार करो, जिनके आराध्य हमने खुद के आराध्य स्वयं नशेड़ी बना दिए, गंजेड़ी बना दिए, तो हम स्वाभिमानी कैसे रह सकते हैं? अगर बस यही कहूंगी कि धर्म एव हतो हंति धर्मो रक्षति रक्षितः। सही उपासना कीजिए, धर्म का सही स्वरूप जानिए, स्वाध्याय कीजिए, वेदों का अध्ययन कीजिए, उपनिषदों का अध्ययन कीजिए। और महाभारत और रामायण बहुत आसान भाषा में उपलब्ध है। अगर श्लोक संस्कृत में पढ़ने नहीं आते तो हिंदी में ही पढ़ लीजिए, लेकिन कम से कम लांछन लगाने में हमारे ईश्वर, हमारे आराध्य, जिनकी हमें उपासना करनी है, उनको छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर वो नहीं बचे तो हमारे पास स्वाभिमान के लिए कुछ रह नहीं जाएगा। और याद रखिए, अंधेरा बहुत घना है। स्वामी Dayanand तो एक अकेले इतने कार्य कर गए, तो वो ही वाली बात है कि हम दिव्य नहीं हैं Dayanand से, एक छोटी सी चिंगारी हैं, लेकिन जहां खड़े हैं वहीं राष्ट्र की अस्मत के एक पुजारी हैं, जहां खड़े हैं वहीं राष्ट्र की अस्मत के एक पुजारी हैं। तो स्वामी Dayanand के सिपाहियों को इन सब विषयों पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि इनके कारण हमारे देश का, समाज का, राष्ट्र का, और जिनको हम हिंदू समाज कहते हैं, सनातनी कहते हैं, लोग उनका उपहास उड़ाने लगे हैं। तो हम सभी को जागरूक होके अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। धर्म की रक्षा करेंगे तो धर्म हमारी रक्षा करेगा, और मारा हुआ धर्म आपका भी विनाश कर देगा। तो इसलिए वयम राष्ट्रे जागृयाम पुरोहिताः, हम राष्ट्र के जागरूक पुरोहित बने और जागरूक रहेंगे तो निश्चित रूप से परिवर्तन आएगा। और अंतिम में दो पंक्तियां कहकर वाणी को विराम दूंगी। संस्कृति के हित जो कट जाए वो माथ मुझे दो, संस्कृति के हित जो कट जाए वो माथ मुझे दो, और जो गरीबों को उठा ले वो हाथ मुझे दो, और तड़प उठे पराई पीड़ा को देखकर, तड़प उठे पराई पीड़ा को देखकर, दिल वो Dayanand सा नाथ मुझे दो, दिल वो Dayanand सा नाथ मुझे दो। और घनघोर तिमिर का वक्ष चीर, एक अकेले महर्षि देव Dayanand कितनी क्रांति करके गए, सत्यार्थ प्रकाश दे के गए। हम इतने लोग यहाँ बैठे हैं सभा में, आज विचार कीजिएगा कितने लोगों ने सत्यार्थ प्रकाश पढ़ा है। मैं हाथ नहीं उठवा रही, लेकिन विचार करिए कितने लोगों ने पढ़ा है। उन्होंने गो करुणा निधि लिखी, हमने कितने लोगों ने गो करुणा निधि पढ़ी है, विचार करिए। उन्होंने आर्या भी विनय लिखी, हमने कितने लोगों ने आर्या भी विनय पढ़ी है, विचार करिए। उन्होंने व्यवहार भानु लिखी, तो विचार करिए कितने लोगों ने व्यवहार भानु पढ़ी है। तो जब तक पढ़ेंगे नहीं तब तक सुधरेंगे नहीं। अगर परिवर्तन लाना है तो स्वाध्याय करना पड़ेगा। तो महर्षि देव dayanand saraswati जी के विषय में दो पंक्तियां कहकर वाणी को विराम दूंगी। घनघोर तिमिर का वक्ष चीर भू पर उतरी थी एक किरण। जैसे आज चीर हरण करते हैं ना, द्रौपदी का चीर हरण सुना जाता है, लेकिन कृष्ण जी का हो रहा है वास्तविकता में। घनघोर तिमिर का वक्ष चीर भू पर उतरी थी एक किरण, संदेश सवेरे का लाई हम करते उसका अभिनंदन, और जंजीरों से जकड़े स्वदेश को राह दिखाई थी तूने, जिसको काल भी ना बुझा सके वह क्षमा जलाई थी तूने, जिसको काल भी ना बुझा सके वह क्षमा जलाई थी तूने। घनघोर तिमिर के आंगन में, घनघोर तिमिर के आंगन में तू बीज उषा के बोता था, आवाज लगाई थी तूने जब सारा भारत सोता था, आवाज लगाई थी तूने जब सारा भारत सोता था। धन्यवाद। इति।